वैदिक जादना अध्यात्मे केंद्र में आप सभी का मैं हर देख स्वागत करता हूं तुलारासिवलों मंत्र विद्या वैदिकाल से ही चली आ रही है और हम सब भी जानते हैं कि मंत्र, तंत्र, यंत्र, उपासना से ही कार्य सिद्ध होते हैं और हम सब यह भी जानते हैं कि जोतिस सास्त्र के अनुसार गरह भी हमारे जीवन में कितने प्रभावशाली होते हैं और आज मैं आपको जोतिस सास्त्र के अनुसार ही जानकारी देने वाला हूं कि 14 जून से 15 जुलाई के पिर सुर्या रासी परिवर्तन का प्रभाव आपके जीवन पर केशा रहने वाला है। मित्रो मेने तो 7 अप्रेल 2024 के कुम्बरासरी के वीडियो में ही पविश्यवानी करते हुए कहा था। बारत दुनिया की सबसे बड़ी अर्थि व्यवस्ता बनने की और आगे बढ़ेगा। बारत को सकते साली देश की पहचान मिलेगी। फिर से भारत नईंद्र मोदी के नित्रूत में आत्म निर्भरता के ख्षितित को छूते हुए टेकनोलोजी और विकास को आगे बढ़ाए और आज यह बविश्यवानी सत्र प्रतिस्त सही साबित हो रही है। आप चाहे तो उपर क्लिक करके वह बविश्यवानी वीडियो देख भी सकते हैं। मित्रों 14 जुन से लेकर 15 जुलाई के बीच आपके घर में, आपकी दुकान में, आपके कार्याले में, आपकी फेट्री में धन, लाव, प्रतिष्टा को लेकर क्या-क्या बदलाव हो सकता है। क्या वाकाई में गाउं, शहर, राज्यों की श्यमाओं को छोड़ कर आगे निकल सकते हैं। क्या वाकाई में सुर्य अद्बूत और चमतकारित परिवर्तन करेगा। क्या लोक्री पेशा लोगों की मन की इच्छाय पूरी होगी। धन, प्रेम, परिवार में क्या कुछ अ राषिवालों के लिए जिवन के अगले 3Dन के से रहने वाले है। तुले राषिवालों सुर्य अश्य मुर्जा का गर्ह है। जब भी वहां राषि परिवर्तन करते हैं या भी वह गोचर में किसी राशी के संपर्ख में आ जाते हैं तो व्यक्तियों के जीवन में ही परिवर्तन कर देते हैं। ऐसे में जब सुर्य गरा मिथुन की राशी में प्रविस करेंगे तो आपके सुवे हुए भाग्यों को जागरूत करने का कारिय करेंगे। आपके साहस और प्राकर्म में व्रुद्धि होगी। आप अनुमाओं कर सकेंगी कि आपको हर जगह पर बाग्यों का सहयोग मिल रहा है। आपके आध्यात में व्रुद्धि बढ़ने लगेगी। धार्मिक यात्राओं के साहस आपको देश विदेश में गुमने की कार्ये करने की आउशर मिलेंगे। आपको प्रशनल और प्रोफेशनल दोनों ही जीवन में शुखों की प्राप्ति होगी। मित्रो सुर्य देव आपके नवंभाव में ही गोचर करेंगे। और जन्म पत्रीका में नवंभाव बाग्य का होता है, यात्रा का होता है, सन्यास का होता है, सोचो हुए सपनों को पूर्ण करने का होता है। इसे में अगर आप किसी व्यापारिक डिल पर समझोता करने के लिए बढ़ रहे है या फिर डिल करने की भिराक में है तो आपको बढ़ालाब होता है। सरकार से लाब मिलता है, अच्छे-चे कंपनियों के सार आपका कॉलोब्रेशन होता है। खास्तोर पर जो एलेक्ट्रोनिक एवं मसिनरी सम्मधित कंपनियां चलाते हैं। उनकी कंपनी की रप्तार एक दम से बढ़ जाती है। आपके प्रोडक्ट बिकने लगते है। मित्रोत जन्मकुनली में नवंभाव श्रशुराल पक्षस सहयोग के साथ साथ परदेशी व्यक्ति से मिलने वाले लाब का भी होता है। ऐसे में अगर आप किसी विदेशी कंपनी से जुड़े हैं तो 15 जून के बाद आपको आकस्मिक लाब मिलता है। या फिर कंपनी कायाद निर्या से होता है जो समुद्र के बीच व्यापार करते हैं इनको इस सवधी के दुरान बर आलाब मिलता है। जो लोग लोग लेकर कार्य का प्राणम करना चाहते हैं उनकी प्रयास सफल होते हैं जिनका कार स्पोर्ट से सम्मंदित होता है वहां श्वर्ण पदक य अपनी जिन्दी बदल लेते हैं आपको आजिवी का प्राप्त करने का संसाधन मिलता है आप अपनी विद्याओं के बल पर नोकरी प्राप्त करते हैं आपको इंटर्यू में भी सबलता मिलते हैं आप इसी जगह पर डिवेस करने पर भी मजबूर होते हैं जहां पर आपको अब प्रत्यास्तितुप से लाब मिलता है यानि की धन मिलता है मित्रों 14 जुन से सुरिया आपके लाबाव की स्वामी हो रहे है तो वो गवर्मेंट जोग या भी सरकारी किसी स्किम से भी लाब देने का उशर प्रदान करते है मित्रों सुरिय देव के इस गोचर में आपको विध्या का भी लाब मिलेगा संतान का भी सुख मिलेगा ओपिस में आपके सहकर्यों के साथ भी रिष्टे अब अच्छे बनने लगेंगे अगर आप किसी मल्टी नेशनल कंपनी में इससा बनने के लिए प्रेतनसिल थे तो आपको किसी सहयोगी मित्र से भी मदद मिलती है मित्रों मेने जो भी कुछ अनुभव से सीखा है और जिसमें मैं सफल रहा हूँ इसी अनुभव से मैं आपको एक जानकरी अवश्य दूगा मित्रों सुर्य हमारे जीवन में अंदकार को नश्ट करता है और प्रकासित करता है और वह हमारे लिए आसा की किरण है ऐसे में जब सुर्य नवंभाव में बूत के साथ योग कारक बनते है तो सिक्षा की क्षेत्रे सिर्डियरे लोग सभल होते है बाई बहनों की और से रिष्टिदारों की और से आपको मन शम्मान मिलता है आपको व्यापार के लिए कोई अच्छा साजिदार भी प्राप्त होता है मित्रों याद रखिए सुर्य केवल आत्मा और सत्ता का कारक नहीं है इनका प्रभाव बड़े पर स्थान और भागी रहसरारी से भी होता है और अगर सुर्य आपकी कुनली में मजबुत होगा और कोई पाप ग्रहों की यूती नहीं बन रही होगी तो आप साथ समुंद्र पार भी अपने सपने को पूर्ण कर सकेंगे और ये मेरे योर में ये मेरे अनुभाव से कह रहा हो मित्रों केसे बड़े नीड़े और अच्छी स्थिती दग पहुचने के लिए कुनली का विश्लिशन करके ही आगे बड़े रुसुर्य परिवर्तन जुन दोजार चूज में इतना है जए गुरुदाद जए गिन्नारी